Hello friends, welcome and welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ ये वाली लुक शेयर करने वाली हूँ। इसमें मैं कोई भी ब्यूटी ब्लेंडर और ब्रश का इस्तेमाल नहीं करूँगी। और जैसे कि ये वाली लुक है थोड़ा सा ग्लैम लुक और ऐसे ही और एक सिंपल लुक भी मैं इसी तरह का ही शेयर की हूँ। अगर आप चाहते हैं ऐसा देखना तो वो वाला भी देख सकते हैं, उसमें भी मैं कोई ब्रश और ब्यूटी ब्लेंडर का इस्तेमाल नहीं की हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं यहाँ पे पहले एक Moisturizer यूज़ कर रही हूँ, निविया का ही ये Moisturizer है। ये मैं अभी करंटली बहुत सारा वीडियो में यूज़ कर रही हूँ। ये मुझे बहुत ही पसंद है, आ, मतलब अभी बहुत ही पसंद आ रहा है क्योंकि ये ज़्यादा चिपचिप नहीं करता और थोड़ा सा वाटर बेस है, तो जिस वजह से ये अभी बहुत ही यूज़ हो रहा है मेरे लिए। तो नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी नायका का ही Primer, और ये भी बहुत ही अच्छा Primer होता है, आपका ओपन पोर्स को एकदम मिनिमाइज़ कर लेता है। सो, ये मुझे अभी बहुत ही पसंद है, तो अभी नहीं बहुत टाइम से ही बहुत पसंद है, सो यही यूज़ हो रहा है। आपको कुछ ज़्यादा नया चीज़ें तो मिलेगा नहीं, बस ट्रिक्स मिलेंगे वीडियोस में। सो नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ नायका का ही Foundation. ये भी बहुत ही अच्छा Foundation है, तो यहाँ इसमें मैं थोड़ा सा ज़्यादा इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि एक आ, ये ग्लैम लुक है और थोड़ा सा हैवी makeup है, सो इसलिए तो इसको मैं अपने हाथों से ही अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, जैसे कि हम यूज़ नहीं कर सकते ब्यूटी ब्लेंडर, तो इसलिए। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का ही कंसीलर। इससे मैं अपने under eye, nose and forehead और अपना जो चिन एरिया, फिर मेरा जो लिप्स के साइड में थोड़ा सा अनइवन स्किन टोन है तो वहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ। इसको लगाने के बाद थोड़ा सा अपने अपने हाथों से और फिंगर से अच्छे से इसको थोड़ा सा ब्लेंड कर लूँगी। ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, मतलब कंसीलर को ब्लेंड करना, लेकिन इससे भी बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। और उसी हाथों से ही मैं अपने जो आईलिड में भी कर लूँगी, थोड़ा सा जो कंसीलर लगा लूँगी, क्योंकि हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा Eyeshadow भी लगाने वाले हैं, तो इसलिए। कंसीलर ब्लेंड हो जाने के बाद फिर मैं स्टार्ट करूँगी Eyeshadow से। हाँ, एक चीज़ बता दूँ कि makeup में कोई हार्ड एंड रूल नहीं होता कि आपको इसके बाद यही यूज़ करना है, उसके बाद वही यूज़ करना है। आपको जब जो अच्छी लगे, जब जो याद आए वही लगा लीजिए, लास्ट में अच्छा ही होता है। फिर मैं यहाँ पे लैक्मे का ही एक लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ ताकि हमारा जो कंसीलर है वो अच्छे से सेट हो जाए। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा ज़्यादा करके पाउडर लगा रही हूँ क्योंकि आ, हम लोग ने अभी अभी कंसीलर लगाया है वो भी हाथों से, इस वजह से थोड़ा सा ज़्यादा पाउडर लगा के इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि वो थोड़ा सा सेट हो जाए। फिर मैं यहाँ पे एक क्यू टिप के मदद से ही जो Eyeshadow का पैलेट है ये स्विस ब्यूटी का, उससे एक मतलब नॉर्मल सा कलर है, ये ऑरेंज टाइप का कलर है थोड़ा सा, वो वाला यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। और ये इस साइड में मैं ये क्यू टिप से लगा रही हूँ और नेक्स्ट साइड मतलब दूसरे साइड में मैं अपने फिंगर से लगा के आपको दिखाऊंगी। तो क्यू टिप से लगाने के बाद भी यहाँ पे थोड़ा सा मैं फिंगर से अपना ब्लेंड कर ली हूँ। फिर मैं ये वाला जो है इसको मैं पहले तो सोचा था इसी से ही लगाऊंगी, लेकिन फिर सोचा कि नहीं, मैं फिंगर से ही आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ, तो आपको पता चल जाएगा कि दोनों में डिफरेंस कैसा होता है। तो आप देख ही पा रहे होंगे डिफरेंस। फिर मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑरेंज कलर का जो सिमरी कलर होता है, मतलब सिमरी Eyeshadow होता है, वो एक ले रही हूँ और अपना जो जो बेस हमने बनाया था उसके ऊपर ही थोड़ा सा लगाई हूँ। फिर मैं यहाँ पे ये स्विस ब्यूटी का ही विंकी Eyeshadow palette है, उसमें से ये जो गोल्डन कलर का सिमरी कलर है ये लगा रही हूँ। बस पूरा थोड़ा सा ही, मतलब आईलिड के बीचों बीच। फिर मैं यहाँ पे जो अपने फेस पे एक्सेस पाउडर था उसको क्लीन कर ली हूँ। फिर मैं एक क्यू टिप से ही जो थोड़ा सा डार्क ब्राउन कलर होता है Eyeshadow palette में उसको ले रही हूँ और अपने आईब्रोज़ को फिल कर रही हूँ क्यू टिप से ही, और मैं दोनों आईब्रोज़ को ही फिल करते हुए आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे इस तरह से ही। आ, मतलब सेकंड आई तो दिखा नहीं ज़्यादा, चलो। आ, फिर मैं यहाँ पे उसी Eyeshadow palette से ही थोड़ा सा आ, जो हल्का ब्राउन कलर का होता है, मतलब लाइट ब्राउन कलर ले रही हूँ और अपने फेस को कंटूर कर रही हूँ। पहले हमने नोज़ को कंटूर कर ली हूँ, फिर मैं अपना चिक्स को भी कंटूर कर ली हूँ इस तरह से। तो अगर आपके पास कुछ प्रोडक्ट है ना तो आप उसको ही यूज़ करना सीखिए, ना कि बहुत सारा प्रोडक्ट खरीदिए। सो नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ नाइन टू फाइव का Blush. ये मुझे बहुत ही पसंद है, बहुत अच्छा कलर देता है और थोड़ा सा मैं ही बहुत अच्छा कलर देता है। तो इसको मैं थोड़ा सा लगा के फिर मैं अपने हाथों से ही अच्छे से ब्लेंड कर ली हूँ। फिर मैं यहाँ पे मेबलिन का मास्टर क्रोम जो Highlighter है वो यूज़ कर रही हूँ। ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब गोल्ड लुक के लिए बहुत ज़्यादा पसंद है ये। और अगर आपका थोड़ा सा स्किन टोन डल है तो ये तो एकदम आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा, आपके लिए बेस्ट होगा ये मैं बोल सकती हूँ। सो नेक्स्ट मैं यहाँ इससे थोड़ा थोड़ा करके अपने चिक्स पे लगा ले रही हूँ जहाँ तक मुझे चाहिए। फिर मैं यहाँ पे अपने नोज़ पे लगा ले रही हूँ, फिर अपने जो अपर लिप्स में, अपने चिन एरिया पे। फिर मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक Kajal. Kajal को मैं अपना जो वाटर लाइन है उसको फिल कर लूँगी अच्छे से दोनों आईज़ का। इसको फिल करने के बाद मैं यहाँ पे लूँगी एक Liner जो कि है लैक्मे का Liner. ये नॉर्मल सबको सबके पास होता ही है। और इससे मैं एक नॉर्मल सा ही विंग Liner क्रिएट कर लूँगी, बस सिंपल सा ही विंग Liner क्रिएट कर रही हूँ यहाँ पे, ज़्यादा कुछ ये नहीं है, ज़्यादा मोटा भी नहीं कर रही हूँ, पतला सा ही है और थोड़ा सा विंग बस बना रही हूँ एंड में इस तरह से।
Liner के बाद मैं यूज़ करूँगी मस्कारा। मस्कारा जो है ये लैक्मे का ही मस्कारा है। ये मेरा ज़्यादातर वीडियोस में यही आपको देखने को मिलेगा। ये मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है और बहुत ही अच्छा एक लॉन्ग मतलब आई लेसेस दिखाता है, तो बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। तो आई लैशेस के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ लोटस का लिप बाम। ये मैं डेली रेगुलरली यूज़ करती हूँ और इसे मैं लगा के ना अपना जो लिप्स है इसको थोड़ा सा क्लीन कर लूँगी ताकि हमारे लिप्स में थोड़ा सा अच्छा लगे लिपस्टिक। तो फिर मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैटमी का रेड लिपस्टिक। रेड लिपस्टिक के मामले में आप मुझे यही लिपस्टिक लगाते हुए हमेशा ज़्यादातर देखेंगे क्योंकि मुझे ये वाला जो कलर है बहुत ज़्यादा पसंद है। सो, इसे लगा लेने के बाद मैं फिर यहाँ पे जो makeup सेटिंग स्प्रे है मेरा D I Y makeup setting spray लगा रही हूँ। इसे भी आपके साथ कभी और शेयर कर लूँगी ज़रूर। तो इसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और घंटी लगानी पड़ेगी, तो जब भी मैं कोई नया वीडियो दूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप वो वीडियो देख पाएँ। तो कमेंट करके ज़रूर बताइए ये वाली लुक मेरी कैसी लगी और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care. और इतना देर तक मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.